प्रदॉलिया बजार निवासी बज़र्दॉल कारे करता बाबा ब्रेम सागर मिश्र की रविवार को बैपारियों ने दुकाने बंद कर पुलिस्ते खिलाफ नारे भासी की हत्यारों की शीख गृतरी ना होने पर बैपारियों ने आंदलन करने की चेताम नीती है प्रदॉलिया बजार निवासी बज़र्दॉल कारे करता बाबा ब्रेम सागर मिश्र को गुरुवार की रात अक्यात हमलावरों ने धारदा रतियार से पार कर खायल कर दिया जिसकी शनिवार को मौत हो गई उसकी मौत की खबर सुनते ही शेतर के वैपारियों में आखरुश वैलिया प्रविवार को वैपारियों ने दुकाने बंद कर विरोध दर्श कराया बर्दॉलिया वह भड़ सहिया बजार बंद रहा पैपार मंडल अध्यक्ष श्याम सुन्दर कुप्ता अनुपम मिश्रा शुरेश कुप्ता तेज बहादुर पांडे ने कहा हरईया थानाम पुलिस की लापरवाई से घर में सो रहे बजरंग दल कारे करता की निर्मम हंत्या कर दे गई तीन दिन बीच जाने के बाद भी पुलिस अग्यात के किलाव मुकत्मा गर्जकर हाथ पर हाथ धरे बैटी है हत्यारों के गिरेबात तक पुलिस के हाथ नहीं पहुच पा रहे कहा कि पुलिस की सिथिल कारवाही से वैबारी वा आम आदमी सहमा हुआ है राज बहादुर पांडे, कामेश्वरनात मिश्रा, हुकुम सिंग, राजकुमार पांडे, अविनाश तिवारी, कराम प्रधान प्रभादेवी ने कहा कि जल्द ही हत्यारों की गरफदारी ना हुई तो उग्र आंदुलन किया जाएगा प्रभारी निरक्षक योगेंदर यादव ने कहा है कि वैपारियों ने शोक में तुकाने बंद की थी, हत्यारों की गरफदारी का प्रयास किया जा रहा है एवीपियस न्यूस के लिए बलरामपुर से प्रमोत कमार पांडे की एक रिपोर्ट